बीजेपी से निलंबित विधायक और पूर्वविधान सभा अध्यक्ष कैलाश मेगवाल ने केंद्रिय मंत्री अरजुन राम मेगवाल पर IAS अधिकारी रहते हुए ब्रस्टाचार के आरोप लगाए हैं। कैलाश मेगवाल ने कहा है कि अरजुन राम मेगवाल ने साल 2014 और 2019 के लोकसभाचुनाओं में तथ्य चुपा कर जूठा शपत पत्र दाखी किया। कैलाश मेगवाल का दावा है कि अरजुन राम मेगवाल के खिलाप आपराधिक मामले दर्ज थे लेकिन इसके बावजूद उन्होंने शपत पत्र में इन तथ्यों को छुपाया। प्रमानित होने के बाद जो अरजुन राजी ने अपने प्रजाब से पत्रा दी दबा रखी है। इसके बाद अरजुन राजी ने दो बार तीन बार चुदाव लड़ा है। 2014 में लोकसभा का चुदाव लड़ा है। और उस लोकसभा के चुदाव में जो नामनिदेशन फारम भरते हैं उस नामनिदेशन फारम के साथ एक एफिडेविट देना पड़ता है। और उस एफिडेविट में इनने जो जानकार्या मागी गई वो चानकार्या घलक दी। कैलाश में एकवाल ने कहा है कि वसुंधरा राजिसमर्थक को राजिस्थान में चुन-चुन कर टार्गेट किया जा रहा है। वो खुद भी इसका शिकार हो चुके हैं। मंत्रकारों को संबोधित करते वे कैलाश में एकवाल ने कहा कि केंद्रिय मंत्री में एकवाल पर मैंने 27 अगस्त को ब्रस्टाचार के गंभीर आरोप लगाए थे। मैं इसके लिए पी-म नरिंद्र मोधी को जाच और उनको मंत्री मंडल से हटाने के लिए चिठ्ठी भी लिखूंगा। बता दे कि अरजुन राम मेघवाल राजेस्थान से बीजेपी के लोगसभासांसद हैं। वहीं इस मामले पर पूर्व राजेसभासांसद ओंकार सिंग का कहना है कि कैलाश मेघवाल को पार्टी से निलंबित कर दिया गया है। ये फैसला प्रदेश के अध्यक्ष सीपी जोशी ने लिया है। उन्होंने कहा है कि कैलाश मेघवाल लगातार अपनी पार्टी और नेताओं को सारवजनिक रूप से बदनाम करने की कोशिश कर रहे थे।